हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं हूं कैफ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Mission 2। तो बच्चों आज इस वीडियो में हम लोग Class 9 का हिंदी का चैप्टर 1 जिसका नाम है दो बैलों की कथा, इस चैप्टर को हम लोग पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है, जो एमसीक्यू टाइप से क्वेश्चन है, जो बहुविकल्पीय है, Objective Question है, जो एग्जाम में बार-बार क्वेश्चन को रिपीट किए जाते हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग आज इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और बच्चों हाँ, अगर चैनल पे नए हैं तो Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इससे क्या है कि मैं जैसे ही इसका अगला पार्ट का वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए और आपके फ्रेंड्स के पास जाए, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें अगर हम लोग देखते हैं, इस चैप्टर का नाम क्या है, दो बैलों की कथा, जो कि पार्ट 1 है, ठीक है। और इसका एमसीक्यू टाइप से क्वेश्चन देखने वाले हैं जो most important for board exam के लिए है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, ठीक है, लिखा हुआ है दो बैलों की कथा किसके द्वारा लिखी गई है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, मैं प्रत्येक ऑप्शन में 4 या 5 सेकंड दूंगा, आप लोग को सबसे पहले बताना है, ठीक है। उसके बाद मैं इसका आंसर को बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन है जाबिर हुसैन, प्रेमचंद्र, राहुल सांकृत्यायन और श्यामचरण दुबे। तो बच्चों इसका राइट जो आंसर होगा प्रेमचंद्र, ठीक है। दो बैलों की कथा जो लिखी गई है वो प्रेमचंद्र के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो ये लेखक का नाम है, ये इसको याद रखना है ध्यान में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार-बार पूछा जाता है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग क्वेश्चन 2 में बढ़ते हैं। लिखा हुआ है दो बैलों की कथा नामक में जानवरों में सबसे अधिक बुद्धिहीन किसे माना गया है। तो ऑप्शन है गाय, बैल, लोमड़ी, गधा। तो बच्चों इसका राइट जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी, गधा। गधा जो है वो बुद्धिहीन है, उसके पास बुद्धि है ही नहीं, ठीक है। इस चैप्टर में जो जानवर जितने भी हैं, ठीक है, बैल है, गधा है, ये सब जितना भी है, जिसमें से सबसे बुद्धिहीन जो माना गया है वो किसको माना गया है, गधा को, ठीक है। उसके पास बुद्धि है ही नहीं, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। देखिए क्या लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन में, हीरा और मोती की गहरी मित्रता का पता कैसे चलता है। तो ऑप्शन है एक दूसरे का भार संभालते थे, एक दूसरे के लिए लड़ना है ना, जब कोई, सी नंबर, जब कोई उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता था तो एक दूसरे के साथ कभी ना छोड़ना, या फिर उपरोक्त सभी।
तो बच्चों इसका राइट जो आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है, यानी कि ये एक दूसरे का भार भी संभालते थे और एक दूसरे के लिए मतलब एक दूसरे के लिए लड़ भी जाते थे, है ना। और जब कोई इसको नुकसान पहुंचाता था तो क्या करते थे, वे दूसरों का साथ कभी, एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ते थे, ठीक है। तो इसमें उपरोक्त सभी है, इसलिए इस चीज़ से हम लोग को पता चलता है कि हीरा और मोती की मित्रता का कितना गहरा संबंध था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं हम लोग। झूरी के बैलों का क्या नाम था? तो झूरी के बैलों का नाम चैप्टर में ही पता चल गया होगा, ठीक है। ऑप्शन ए है हीरा पन्ना, बी है हीरा मोती, सी है हीरा जवाहर, डी है हीरा लाल। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हीरा और मोती। झूरी के जो दो बैल थे उनका नाम था हीरा और मोती, ठीक है। इसी पे तो पूरा चैप्टर दिया हुआ है, है ना। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन में। कांजी हाउस से कौन नहीं भागा था? ठीक है, तो इसमें ऑप्शन जो दिया हुआ है ए बकरियां, बी गधे और सी भैंसे और डी भेड़े। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गधा जो थे वो कांजी हाउस से नहीं भागा था, बाकी जो थे वहाँ पे सारे का सारे भाग गए थे, गधा जो था वहाँ कांजी हाउस से नहीं भागा था, ठीक है। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन, हीरा मोती कितने दिन तक कांजी हाउस में बंधे पड़े रहे? ठीक है, तो ऑप्शन है एक सप्ताह, पंद्रह दिन, दस दिन, बीस दिन। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का ऑप्शन नंबर ए, यानी एक सप्ताह, ठीक है। एक सप्ताह तक का वो कांजी हाउस में बंधे पड़े रहे, ठीक है। चलो इसके बाद आते हैं हम लोग सेवन नंबर सवाल, कांजी हाउस से हीरा मोती को किसने खरीदा? ठीक है, तो ऑप्शन है सड़ियाल ने, बी है दढ़ियाल ने, या सी है मुछड़ ने और डी है अड़ियल ने। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दढ़ियाल ने। कांजी हाउस से जो हीरा मोती को खरीदे थे वो कौन खरीदा था? दढ़ियाल खरीदा था, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं एट नंबर सवाल में। क्वेश्चन है, जाकर थाने में रपट कर दूंगा यह कथन किसका है? तो ऑप्शन है झूरी, बी है गया, सी है दढ़ियाल और डी है चौकीदार। तो बच्चों जो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी दढ़ियाल, ठीक है। इन्हीं का कथन था कि जाकर थाने में रपट दूंगा, ठीक है। आइए अब नाइन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है नाइन नंबर, लवारिस पशुओं को बंद करने का स्थान कहलाता है। तो ऑप्शन है ए हौज काजी, बी है कांजी हौज, सी है हौज कांजी और डी है कांजी काशी हौज, ठीक है। तो इसमें आप लोग को बताना है।
तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कांजी हाउस। वहीं पे लावारिस पशुओं को बंद बंद करने का जो स्थान था वो कांजी हाउस कहलाता था। उसी में क्या करता था, क्या था, हीरा दढ़ियाल ने हीरा मोती को क्या किया था, बांध दिया था, है ना। चलो इसके बाद आते हैं हम लोग दस नंबर, गधा किस महीने में एकाध बार कुलेल कर लेता है? तो ऑप्शन है चैत्र, बी है वैशाख, सी है सावन और डी है भादो। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वैशाख। गधा किस महीने में एकाध बार कुलेल कर लेता था? तो वैशाख का दिन में, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट में ग्यारह नंबर सवाल देखते हैं हम लोग, बछिया का ताऊ किसे कहते हैं? तो ऑप्शन है बैल, बी है गधा, सी है भैंसा और डी है घोड़ा। तो बच्चों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा बैल, ठीक है। बछिया का ताऊ किसे कहते हैं? तो बैल को कहते हैं, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम लोग बारह नंबर सवाल, झूरी के साले का क्या नाम था? तो ऑप्शन है गोविंद, बी है गोपाल, सी है गंगा और डी है गया। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, झूरी के साले का जो नाम था वो था गया, ठीक है। चलो इसके बाद आते हैं हम लोग तेरह नंबर सवाल, बैलों को घर लौटने पर उनका अभिनंदन करने का निश्चय किसने किया? जब बैल घर लौट रहे थे, ठीक है, हीरा मोती, तो उसका अभिनंदन जो करने का जो निश्चय किया, ठीक है, वो कौन किया? ठीक है, तो ऑप्शन ए है जूरी ने, बी गया ने, सी दड़ियाल ने या फिर डी बाल सभा ने। तो बच्चों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बाल सभा ने, है ना। बाल सभा ने क्या किए थे, घर लौटने पे उसका अभिनंदन किए थे, स्वागत किए थे, है ना, उन्हीं लोग निश्चय कर रहे थे, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग आते हैं चौदह नंबर सवाल में। लिखा हुआ है दूसरे दिन गया बैलों को कैसे ले गया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए है खींचता हुआ, बी है मारता हुआ, सी है ट्रक पर और डी है गाड़ी में जोतकर। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, किसमें, गाड़ी में जोतकर बैलों को ले जाया गया। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग पंद्रह नंबर सवाल में, गया ने बैलों को किससे बांधा? तो ऑप्शन ए है जंजीरों से, मोटी रस्सियों से, निवार से या सुतली से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों मोटी रस्सियों से, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग सोलह नंबर सवाल, लिखा हुआ है मुझे मारेगा तो मैं भी एक दो को गिरा दूंगा, यह कथन किसका है? हीरा का, मोती का, गया का या झूरी का?
तो बच्चों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोती का। मोती ही बोला था जब मुझे कोई मारेगा तो मैं एक, मैं भी एक दो को गिरा दूंगा, है ना। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग सत्रह नंबर सवाल में। गया ने घर में झूरी के बैलों को रोटियां किसने दी? गया के घर में जो था, ठीक है, झूरी के बैलों को रोटियां किसने दिया था? ठीक है, तो ऑप्शन ए है गया ने, बी है सहायकों ने, और सी है गया की पत्नी ने, और डी है छोटी लड़की। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, छोटी लड़की ही ने ये क्या किया था, झूरी के बैलों को क्या किया था, रोटियां दी थी, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग अट्ठारह नंबर सवाल में। हीरा मोती भूख से व्याकुल होकर खेत में क्या चरने लगे? तो ऑप्शन ए है चना, बी मटर, सी सरसों और डी मूंग। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मटर। ठीक है, जब हीरा मोती को भूख लग गया था, उन लोग व्याकुल हो गया था, तो क्या किया इन लोग, मटर को चरने लगा, है ना। चलो इसके बाद आते हैं हम लोग उन्नीस नंबर सवाल, हीरा मोती को कहाँ बंद कर दिया गया? तो ऑप्शन ए है अहाते में, बी है पशुशाला में, और सी है पिंजरे में, और डी है कांजी हाउस में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Kanji house में। हीरा मोती को कहाँ बंद कर दिया गया था? कांजी हाउस में। ठीक है, चलो इसके बाद आते हैं हम लोग बीस नंबर सवाल, दो बैलों की कथा नामक पाठ से अब हमें क्या प्रेरणा मिलती है? तो ऑप्शन ए है हमें मेहनत करनी चाहिए, बी है मालिक की सेवा करनी चाहिए, सी है स्वतंत्रता के लिए संघर्ष आवश्यक है, डी है शत्रु को शत्रु ही समझना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों स्वतंत्रता के लिए संघर्ष आवश्यक है। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग इक्कीस नंबर सवाल, लेकिन औरत पर सींग चलाना मना है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए है मोती का, हीरा का, झूरी का, गया का। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा हीरा का। ठीक है, हीरा का उन्हीं लो-, उन्हीं का कथन था क्या है कि लेकिन औरत पर सींग चलाना मना है, है ना। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग बाईस नंबर सवाल, क्या लिखा हुआ है, प्रेमचंद्र का निधन कब हुआ, है ना। तो इसकी मृत्यु कब हुई वो चीज़ को बताना है। तो ऑप्शन यहाँ पे चार दिया हुआ है, चार में से आप लोग को एक का बताना है। बताइए 1926 में, 1936 में, 1946 में, 1935 में। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1936 में। प्रेमचंद्र का निधन कब हुआ? 1936 में। इसके बाद आते हैं हम लोग प्रेमचंद्र का जन्म कहाँ हुआ। ठीक है, वो मृत्यु पता चल गया 1936 में हुआ था। अब इसका जन्म कहाँ हुआ था उस चीज़ को बताना है। तो ऑप्शन ए है इलाहाबाद में, बी है लखनऊ में, सी है वाराणसी के पास लम्ही गांव में, डी है आगरा के पास फतेहपुर में।
तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, वाराणसी के के पर पास लम्ही गांव में उनका जन्म हुआ था। इसके बाद आते हैं हम लोग चौबीस नंबर सवाल, बठिया का ताऊ मुहावरे, ठीक है, यहाँ मुहावरे होगा, गुहावरे लिखा गया है ना। मुहावरे का अर्थ है बैल का भाई, सांड, मुख्र मूर्ख व्यक्ति, कोल्हू का बैल। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, मूर्ख व्यक्ति। बठिया का ताऊ का मुहावरे का अर्थ क्या है? मूर्ख व्यक्ति। आते हैं हम लोग पच्चीस नंबर सवाल में, दो बैलों की कथा किस लड़ाई की ओर संकेत करती है? तो पानीपत की लड़ाई की ओर, प्रथम विश्व युद्ध की ओर, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की ओर या भारत चीन की युद्ध की ओर। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की ओर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, छब्बीस नंबर सवाल देखते हैं हम लोग। क्या लिखा हुआ है? गया ने हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने को दिया, क्योंकि पहला, गया पराये बैलों पर अधिक खर्च नहीं करना चाहता था, गरीबी के कारण खली आदि खरीदना उसके वश की बात नहीं थी, वह हीरा मोती से व्यवहार से दुखी था, या उसे खली आदि सामग्री की जानकारी नहीं थी। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, गया पराये बैलों पर अधिक खर्च नहीं करना चाहता था, मतलब दूसरे के बैल पे ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहता था। गया कौन था? वो झूरी का साले था, ठीक है, साला था। तो वो गया जो थे वो पराया बैलों पे अधिक खर्च नहीं करना चाहता, दूसरे के बैल पे ज़्यादा खर्चा नहीं करना चाहता था, इसीलिए वो सूखा भूसा खाने को दिया। आगे आते हैं हम लोग सत्ताईस नंबर सवाल, पहली बार गया के घर से भागकर दोनों बैल कहाँ गए? तो ऑप्शन ए है झूरी के घर, बी है कांजी हाउस में, सी है मटर के खेत में, या डी है नहर के किनारे। तो पहली बार जो घर से भागकर जो दोनों बैल गए वो कहाँ गए बच्चों, उसको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, झूरी के घर ही गए, ठीक है। पहली बार जब घर से भागकर कहाँ गए तो झूरी के घर। इसके बाद आते हैं हम लोग अट्ठाईस नंबर सवाल, हीरा मोती की मदद उनके गले में बंधी रस्सी खोल कर की, कौन की? ठीक है, झूरी ने, स्वयं हीरा मोती ने, चौधरी ने, या उस छोटी लड़की ने। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उस लड़की ने, है ना, छोटी बच्ची जो थी वो इनकी मदद की थी, ठीक है। जब पहली बार रस्सी जो बंधा था उसको खोलकर छोटी लड़की ने, है ना। इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट सवाल, हीरा मोती ने इस कहानी में कितनी बार भागने की कोशिश की? तो ऑप्शन है दो बार, चार बार, सात बार, एक बार।
तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चार बार। चार बार भागने का कोशिश हीरा मोती किए थे, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम लोग सी नंबर, ये तीस का इसका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको भी देख लो। हीरा मोती किस भाषा में एक दूसरे से बात करते थे? हिंदी भाषा में, देवनागरी भाषा में, फ्रांस भाषा में, मुख्य भाषा में। तो आप बताइए इसका आंसर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। और आप लोग बताइए कि ये तीस में से आप लोग कितना स्कोर कर पा रहे हैं, कितना आप लोग से बन पा रहा था, ठीक है। और वीडियो को जितना से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो Subscribe भी ज़रूर कर लीजिएगा। इसका नेक्स्ट वीडियो पार्ट जैसे आएगा वैसे मैं इसको बता दूंगा। बाकी आप लोग और भी वीडियो पाने के लिए Math का, साइंस का जो भी आप वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में चले जाएं। प्लेलिस्ट में आप लोग का सभी वीडियो डाला गया है, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, धन्यवाद।